देश में CORONA की रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार देश में बीते 24 घंटे में एक लाख सत्रह हजार नए मामले सामने आए, यानी कि 10 दिनों में ही 20 गुना मरीज बढ़ गए। इससे पहले 28 दिसंबर को मात्र 6000 मामले सामने आए थे। वहीं मुंबई और दिल्ली के बाद अब यूपी में भी संक्रमण की रफ्तार तेज हो गई है। बीते 24 घंटे के दौरान 2000 से अधिक मामले सामने आए। कर्नाटक के राजस्व मंत्री आर अशोक की CORONA रिपोर्ट पॉजिटिव आई। उन्हें एक निजी अस्पताल में भर्ती किया गया। उन्होंने ट्वीट कर ये खुद जानकारी दी। वहीं मुंबई में CORONA के बेकाबू होते हालात के बीच मेयर किशोरी पेडनेकर ने बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा कि फिलहाल साप्ताहिक कर्फ्यू की कोई तैयारी नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शाम मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के साथ अहम मीटिंग करेंगे। इसमें CORONA के हालात की समीक्षा की जाएगी। वहीं CORONA के खतरे के बीच भारत में CORONA वैक्सीनेशन की रफ्तार लगातार बढ़ाई जा रही है। इस बीच देश में CORONA वैक्सीन की एक अरब डोज लगाई जा चुकी है। आपको बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने जानकारी दी। उन्होंने बताया कि साल के पहले महीने के पहले हफ्ते में ही भारत 150 करोड़ 105 बिलियन वैक्सीन डोज का ऐतिहासिक मुकाम भी हासिल कर चुका है। वहीं आपको बता दें कि महाराष्ट्र के गृह मंत्री दिलीप वालसे पाटिल के 20 स्टाफ CORONA से संक्रमित पाए गए। पश्चिम बंगाल में चितरंजन कैंसर संस्थान के दूसरे परिसर का उद्घाटन करने के बाद पीएम मोदी ने कहा कि भारत के लिए टीकाकरण के क्षेत्र में एक ऐतिहासिक दिन है, क्योंकि संपूर्ण आबादी से भारत की 90% से अधिक आबादी को कम से कम CORONA वैक्सीन की पहली खुराक लग चुकी है। केवल पाँच दिनों में 15 से 17 आयु वर्ग के एक से डेढ़ करोड़ के बीच में अधिक किशोरों को CORONA की वैक्सीन की पहली डोज दी जा चुकी है। वहीं आपको बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि केंद्र राज्य शासित प्रदेशों को अब तक एक सौ चौवन करोड़ से अधिक वैक्सीन की खुराक प्रदान की जा चुकी है। आपको बता दें कि देश में ओमिक्रॉन का खतरा अब फिर से बढ़ने लगा है। अब देश में CORONA के इस वेरिएंट से दूसरी मौत हो गई है। ओडिशा के बोलिंगीर में 55 साल के एक महिला की ओमिक्रॉन से मौत हो गई। अब बात करेंगे जनपद सहारनपुर की, तो आपको बता दें कि आज फिर से जनपद सहारनपुर में CORONA का बम फूटा है। एक ही दिन में आज फिर से बयासी मरीजों में CORONA संक्रमण की पुष्टि हुई, जिसके बाद अब सक्रिय मामले बढ़कर दो सौ अड़सठ पर पहुंच गए हैं। एक ही दिन में लगातार बयासी मामले मिलना और बीते दिन भी चौरानवे मामले में संक्रमण की पुष्टि हुई थी, जो कि एक चिंताजनक बात है। यानी कि फिर से प्रशासन के साथ साथ जनता की चिंता बढ़ती दिखाई दे रही है। इसलिए आप सभी को अभी भी सावधानी बरतनी है, CORONA से बचना है, अपने परिवार को बचाना है, सार्वजनिक स्थानों पर दो गज की दूरी के पालन के साथ साथ मास्क का प्रयोग करना है।